नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। अभी की बड़ी खबर क्या है, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है breaking news. आज की यह breaking news है, उत्तर प्रदेश में समूह गा के पदों पर भर्ती 2021, 20,000 पदों का अधियाचन, विभिन्न पदों पर भर्ती की तैयारी, सबूत के साथ जानकारी। जो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ सबूत के साथ दे रहा हूँ। जो भी मैं आपको बताऊंगा स्पष्ट बताऊंगा, आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा कि कितने पदों का अधियाचन किस बोर्ड या आयोग को भेजा जा रहा है, कब तक अधियाचन बोर्ड या आयोग को प्राप्त हो जाएगा, भर्ती का विज्ञापन कब तक आएगा और किन किन पदों पर आएगा। समाचार पत्र की कटिंग पढ़ने से कुछ नहीं होता है, उसे समझना चाहिए और आपको समझाने वाला चाहिए। आपके पास किताब होता है, लेकिन आप टीचर के पास क्यों जाते हैं? अगर किताब लेने से सब ज्ञानी हो जाएं, पढ़ने में धुरंधर हो जाएं, अब मेडिकल का किताब ले लेंगे तो हम एमबीबीएस थोड़ा ना बन जाएंगे, हम नीट निकाल लेंगे। उसके लिए अच्छे गुरु की आवश्यकता होती है। तो आज मैं आपको पूरी जानकारी स्पष्ट रूप से दूंगा, एक एक पॉइंट समझाऊंगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक बार भी स्किप मत करिएगा, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। जैसा कि आप यह खबर देख रहे हैं, आज के समाचार पत्रों में छपी हुई थी। कुछ लोग कह रहे होंगे कि हमने यह खबर पढ़ी है, पढ़े हैं, समझे नहीं हैं, इसलिए समझने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। यहाँ पर बताया गया कि अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड, बोर्ड नहीं होना चाहिए, यहाँ पर आयोग होना चाहिए, करेगा समूह गा की भर्ती। आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश में जितनी भी भर्तियां समूह गा की होती हैं वह उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से की जाती हैं। अगर कुछ को छोड़ दिया जाए तो सारी भर्ती अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से होती है। सवाल है कि कहां कहां से अधियाचन मांगा गया है। यहां पर दिया गया है कि राज्यपाल ने केजीएमयू, पीजीआई समेत 20 संस्थानों से मांगा खाली पदों का ब्यौरा। आइए पूरी जानकारी विस्तार से आपको बता देते हैं। यहां पर दिया गया है अटल बिहारी मेडिकल यूनिवर्सिटी से पदों का ब्यौरा मांगा गया है, पीजीआई लखनऊ से, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से, जो कि विश्वविद्यालय आईआईटी कैंपस है, लखनऊ विश्वविद्यालय से, भातखंडे संगीत संस्थान से, जो कि एक डीम यूनिवर्सिटी है और लखनऊ में स्थित है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय, डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय जो कि लखनऊ में स्थित है, गोरखपुर के मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय, बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, मेरठ के सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, कानपुर के चंद्रशेखर कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा, सिद्धार्थ नगर स्थित सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी, मथुरा के उत्तर प्रदेश पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय। तो इन सभी जगहों से भर्ती का अधियाचन मांगा गया है। आपको बता दें कि राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल उसमें भी भर्ती होगी, क्योंकि वहाँ पर लोग कर्म जो हैं संविदा पर है, जितने भी कर्मचारी हैं संविदा पर हैं, तो वहाँ पर भी भर्ती की जाएगी। समथिंग 700 से लेकर 1200 पदों पर भर्ती करने की तैयारी है राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल में, जो जानकारी प्राप्त हुई है। अब यहाँ पर देख लीजिए, पूरी खबर को विस्तार से जान लेते हैं और आपको समझाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि लखनऊ, अच्छी खबर, केजीएमयू लोहिया समेत प्रदेश के 20 विश्वविद्यालय व संस्थानों में समूह की भर्ती होगी। यह लंबे समय से बड़ी संख्या में पद खाली चल रहे हैं, इसकी प्रक्रिया चालू हो गई है। इस संबंध में राजभवन ने संस्थानों से खाली पदों का ब्यौरा मांगा है। अब इस समूह के खाली पदों की भर्ती उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड करेगा। देखिए यहाँ पर आयोग होना चाहिए, बोर्ड लिखा हुआ है। अब सवाल है कि फार्मासिस्ट की भर्ती आएगी या नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि फार्मासिस्ट की भर्ती आने वाली है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से पूरी उम्मीद जताई जा रही है। केजीएमयू में करीब बयालीस सौ बेड हैं, पाँच हजार से ज़्यादा कर्मचारी तैनात हैं, बड़ी संख्या में कर्मचारी आउटसोर्सिंग पर हैं। वहीं लोहिया संस्थान में करीब एक हज़ार बेड है, तीन हज़ार से ज़्यादा कर्मचारी तैनात हैं। अधिकांश पद संविदा कर्मचारियों के भरोसे है। वार्ड से लेकर प्रशासनिक कार्य में संविदा कर्मचारी तैनात हैं। हालात यह है कि नियमित स्वीकृत पदों पर भी आउटसोर्सिंग के कर्मचारी हैं। पीजीआई का भी यही हाल है। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद संस्थान में खाली पदों को भरने की प्रक्रिया चालू नहीं की गई। यही हाल है कि प्रदेश के कई शिक्षण संस्थानों में भी प्रदेश के अनेक विश्वविद्यालय से भी ब्यौरा जुटाया जा रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूं स्पष्ट क्या है। देखिए, 2022 का चुनाव है, मुख्यमंत्री के आदेश के बाद अगर पदों का ब्यौरा जुटाया ना जाए, अधिकारी लापरवाही करें, तो इसमें गलती किसकी है? यह सब जानबूझकर किया जाता है। मैं साफ शब्दों में कह रहा हूं, 2022 का चुनाव है, अब 2021 से भर्ती आना शुरू होगी। कब से आएगी? मार्च से भर्ती आना स्टार्ट होगी और जून तक जमकर भर्ती आएगी, जून तक जमकर भर्ती आएगी। हो सकता है कि फरवरी से भी आ जाए, तो फरवरी से लेकर जून तक जमकर भर्ती आएगी। आप इसको नोट कर लीजिएगा। अगर एक लाख पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी होता है, इसको भी नोट करिएगा, तो कम से कम कम से कम सत्तर से अस्सी हजार की भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं होगी, इसको नोट कर लीजिएगा, अधूरी रहेगी और 2022 में इसी का लाभ लिया जाएगा। जो सत्य है बता रहा हूं, फैक्ट है बता रहा हूं, जिसको बुरा लगे वीडियो छोड़ के चला जाए। अब विज्ञापन इन पदों का कब तक जारी होगा? देखिए, अधियाचन जो मांगा गया है वह मार्च माह तक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को प्राप्त होगा। कब तक? मार्च माह तक। उसके बाद अधिया अधियाचन आने से भर्ती आ जाएगी, यह सबसे बड़ा सवाल। मैं आपको बता दूं, भर्ती नहीं आ पाएगी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से, क्योंकि भर्ती को बचाने का प्रयास किया जा रहा है। किस प्रकार से? पेट को लेकर, जिसके संबंध में मैं कई बार चर्चा कर चुका हूं और मैं आपको जानकारी दे चुका हूं। junior assistant के पद खाली हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद खाली हैं, जो 20 संस्थानों से जानकारी मांगी गई है, चाहे केजीएमयू हो, चाहे राम मनोहर लोहिया हो, चाहे कोई विश्वविद्यालय हो या डिग्री कॉलेज हो, कुछ भी हो, जो जगह खाली हैं उन्हें भरने की तैयारी चल रही है, लेकिन क्या 2021 में भर पाएंगे? नहीं। लोग कहते हैं कि आचार संहिता लागू होगी, भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी, ऐसा नहीं होगा। हो सकता है कि केंद्र में इनकी सरकार बैठी हुई है, अनुमति ले लें, लेकिन अब सारी भर्ती पूरी कर देंगे तो 2022 के चुनाव में क्या कहेंगे? और कुछ फंसाए रहेंगे तो आपको उम्मीद होगी कि एक लाख पदों पर भर्ती आई थी, पंद्रह हजार पूरी हो गई है, अस्सी पचासी हजार फंसी हुई है, तो इन्हीं को वोट दे दो, उनकी सरकार बनेगी तो भर्ती पूरी हो जाएगी, जिनका चयन हो चुका होगा या जो फॉर्म डाले होंगे। नहीं तो ये कहेंगे और आपकी मन में शंका रहेगा कि दूसरी सरकार आएगी तो भर्ती पूरी नहीं होगी। मैं आपको बता दूं, भर्ती तब भी पूरी होगी, तब भी पूरी होगी भर्ती। 2016 की वैकेंसी क्या पूरी नहीं हो रही है? तो आप अपने दिमाग से यह भ्रम निकाल दीजिए कि भर्ती नहीं पूरी होगी। सवाल है कि अधियाचन कब पहुंचेगा, तो मार्च में पहुंचेगा। junior assistant लिपिक, डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद के लिए अधियाचन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में भेजा जाएगा। कुछ फार्मासिस्ट के पद होंगे, कुछ नर्सिंग के पद होंगे, कुछ वार्ड बॉय के पद होंगे। इसी प्रकार से विभिन्न प्रकार के पद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजकर भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी या नहीं होगी इसकी कोई गारंटी नहीं है, संभावनाएं कम है कि भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाए। अगर एक लाख पदों का अधियाचन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को प्राप्त होगा और सभी का विज्ञापन जारी कर दिया जाए तो एक साथ विज्ञापन जारी नहीं हो सकता, इसलिए पंद्रह हज़ार ही पदों पर भर्ती हो पाएगी, बाकी प्रक्रिया में रहेगी और कुछ का नोटिफिकेशन जारी होना बाकी रहेगा। जिस प्रकार से UTTAR PRADESH अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा ब्यौरा दिया गया कि पचास हज़ार पदों का अधियाचन UTTAR PRADESH अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को प्राप्त हो चुका है, तो इन पदों का अधियाचन जो मंगाया जा रहा है, जो कि विश्वविद्यालय हैं, हॉस्पिटल हैं, तो कुल मिलाकर सत्तर हज़ार के करीब अधियाचन हो जाएगा UTTAR PRADESH अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास। तो बम्पर पदों पर भर्ती आने वाली है। बस ईश्वर से कामना करिए कि पेट लागू ना हो और भर्ती पूरी हो जाए। आगे कोई जानकारी मिलेगी इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े रहें। जय हिंद, भारत दोस्तों, नमस्कार।